गाइज वर्ट्सेप की कुछ ऐसे अपडेट जो कि डेली लाइफ में बहुत जादा काम आते हैं लेकिन बहुत ही कम लोग हैं जो कि इनके बारे में जानते हैं गाइज कई बार आप चाहते हैं कि आप किसी बंदे के स्टेटस देख लें इसके लिए आपको सिंपली करना है अपने फोन के अंदर वर्ट्सेप को ओपन करना है और ओपन करने के बाद में थ्री डोड का उप्शन मिलता है तो इसको पर क्लिक करना है यहां पर सैटिंग में ब recognizing चले जाना है यहां पर आपको privacy में जाना ऊप्षन को को कर देना है सकी बाद में पताहिं और लेंगे में पने फोन की में जाना है सैटिंग में और यहां पर लाट सीन एंड ओनलाइन को उप्शन मिलेगा इस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको नो बड़ी पर क्लिक कर देना है इसके बाद में अगर आप ओनलाइन है तो भी आपको ओफ लाइन सो करेगा आप किछी के साथ चैट कर सकते हो उसको बिल्कुल भी पता नहीं लगे कि आपको ओफ लाइन हो की ओनलाइन हो नेक्स सेटिंग वह आपके काफी यदा काम आ सकती है गाइस कई बार ऐसा होता है कि आप फिर किसी फ्रेंड के साथ में कोई फोटो या फिर वीडियो सेर करते हो लेकिन उसकी काफी यदा लो हो जाती है उस बंदे के पास में पहुंच लो नहीं होती है एक नज अपडेट जो की काफी यदा यूजफू ने चेंज़ प्डेट जारी किया जिसके जरी अप एक नमबर से मुल्टिपल डिवाइस के अदर वर्चे को लोगीन कर सकती हो इसके लिए आपको करना है आपको अपने नई फोन के अंदर वर्चे को जाना है यहां पर लिंक के डिवाइस पर क्लिक करना है और उसके बाद में इस QR कोड को अपने फोन में स्कैन कर लेना है और आप देखेंगे कि दोनों फोन के अंदर सेम नंबर से वर्चेप चल जाएगे तो यह अपडेट इसका ओफिशनल आ चुका है जिससे कि आप एक नं देने नेख वी आपके तेने नेखेंगे में